ये मेरा दूसरा ब्लॉग और मैं आया हूँ आप सभी के सामने एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर के, और वो टॉपिक है CAA और NRC. जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, हेड और टेल, वैसे ही इस सिक्के का पहलू है CAA और NRC. ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि पार्लियामेंट में किसी ने कहा था कि जैसे CAA आया है वैसे ही NRC भी आएगा। और आप लोग इस क्रोनोलॉजी को समझिए, समझ ये क्रोनोलॉजी, पहले CAA फिर NRC. ये वीडियो दो पार्ट में बनने वाला है। पहले पार्ट में हम लोग सिर्फ CAA के बारे में बात करेंगे, दूसरे पार्ट में हम लोग NRC के बारे में बात करेंगे। CAA इसका फुल फॉर्म होता है Citizenship Amendment Act. सबसे पहले हम ये समझेंगे ये ACT क्या है, किस बला का नाम है और ये ACT किन लोगों के लिए बनाया गया है। फिर हम बात करेंगे इस ACT से क्या फायदा हो सकता है और क्या नुकसान हो सकता है। फिर हम समझेंगे ये ACT को लाने के पीछे मकसद क्या है, इस ACT के पीछे का छुपा हुआ हिडन स्ट्रेटेजी क्या है। फिर हम समझेंगे क्या इस ACT से MUSALMANO KO GHABRANE KI ZARURAT HAI। फिर हम ये समझेंगे कि CAA से क्या EFFECT पड़ सकता है, इस ACT से हमारे दरमियान क्या इफेक्ट्स पड़ेंगे, हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। लास्ट बट not least हम लोग बात करेंगे कि हम लोगों का CAA आने के बाद हम लोगों का क्या स्टेप होना चाहिए, हम लोगों को फिलहाल अभी क्या करना चाहिए, हम लोग इस मुद्दे पर भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा ये है कि CAA क्या है, किस बला का नाम है और ये किन लोगों के लिए बनाया गया है। तो पहले आप ये समझ लीजिए कि ये कोई नई चीज़ नहीं है। इसके बारे में सबसे पहले 1955 ईस्वी में ये बिल लाया गया था। 1955 के बाद 1986 में इसमें अमेंडमेंट आया था, उसके बाद उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में अमेंडमेंट आया था, फिर 1996 ईस्वी में अमेंडमेंट आया था, फिर 2002-3 में आया था, फिर 2005 में आया था। तो ऐसा नहीं है कि बहुत नई चीज़ है, लेकिन ये बिल पास करवाया गया है 2019 में। 2019 के बाद जो 2024 का अभी जो साल चल रहा है, इसमें फाइनल नोटिफिकेशन आया है और ये बिल लागू कर दिया गया है, ये ACT बना दिया गया है इसे। तो हम बात करते हैं सबसे पहले कि CAA किन लोगों के लिए बनाया गया है, ये क्या है। तो CAA Citizenship Amendment Act, इसके फुल फॉर्म से ही आप समझ रहे होंगे कि ये कुछ सिटीजनशिप का कुछ ACT है। तो आप सही समझ रहे हैं, ये सिटीजनशिप देने का एक ACT है कि ये ACT तीन मुल्कों के माइनॉरिटीज के लिए बनाया गया है जिसे INDIA में सिटीजनशिप मिलेगा।
तीन मुल्क कौन कौन से हैं? अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश। ये तीन देशों में कौन कौन से धर्म के लोगों को सिटीजनशिप मिलेगा? छह धर्मों के लोगों को मिलेगा, जिसमें मुसलमान नहीं है। आप ये समझ लीजिए, मुसलमान को छोड़ करके बाकी जो छह धर्म है उन लोगों को ये सिटीजनशिप मिलेगा, जिसमें हिंदू, क्रिश्चियन, बुद्ध, जैन, सिख, ये सब लोग, ये छह लोग हैं जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इन लोगों को सिटीजनशिप INDIA में दिया जाएगा। जैसा कि आप समझ ही गए होंगे कि CAA मोटा मोटी क्या है, आपको मैंने नॉलेज दे दिया कि CAA जो है वो तीन मुल्कों के माइनॉरिटीज़ जो 2014 से पहले INDIA में आए हुए हैं उनको सिटीजनशिप देने का एक ACT है। सिटीजनशिप किन लोगों को मिलेगा और किन तीन देशों के लोगों को मिलेगा, मैंने वो भी आपको समझा दिया। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के माइनॉरिटीज़ को ये सिटीजनशिप मिलेगा। इसमें परेशानी ये है जो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये ACT में MUSALMANO KO क्यों नहीं ऐड किया गया है। इसी बात से बहुत सारे लोग खफा हैं, परेशान हैं कि भाई ये ACT में MUSALMANO KO क्यों नहीं लाया गया है, जबकि हमारा संविधान कहता है कि किसी भी आधार पर, किसी भी धर्म के आधार पर हमारे बीच भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये हमारा संविधान कहता है। तो इस ACT में MUSALMANO KO क्यों अलग किया गया है, क्यों उन्हें अलहदा करके ये ACT बनाया गया है, इसी बात से परेशानी है। तो दूसरे टॉपिक को आप बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि ये CAA के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हो सकते हैं। तो फ़ायदा सिर्फ जो तीन कंट्री से लोग आए हैं इनको हो सकता है, लेकिन उनके लिए भी बहुत, मतलब आप जाएंगे और आपको सिटीजनशिप मिल जाएगा ऐसा नहीं है। आपको नौ डॉक्यूमेंट्स दिखाने होंगे एक अलग आधार पर, बीस डॉक्यूमेंट्स दिखाने होंगे एक अलग आधार पर, तब जाकर के आपको सिटीजनशिप मिलेगा। तो आपके लिए तो ये फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, लेकिन जो यहाँ के ऑलरेडी सिटीजन है उन लोगों के लिए नुकसानदा कैसे हो सकता है वो मैं बताना चाह रहा हूँ आप लोगों को। कि मान लीजिए कि एक घर में चार लोग रहते हैं और बाहर से दो लोग परमानेंटली वहाँ पे रहने आ जाएंगे, तो वो जो चार लोग या पांच लोग घर में ऑलरेडी रह रहे हैं उनको परेशानी हो। आप अगर इस मुद्दे को ऐसे समझेंगे कि एक अनार और सौ बीमार है, तो अब एक अनार डेढ़ सौ बीमार हो जाएंगे। इस पॉइंट को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि एक जॉब वैकेंसी को लेने के लिए अगर एक लाख लोग अप्लाई करते हैं तो कल डेढ़ लाख लोग अप्लाई करेंगे, क्योंकि और भी लोग यहाँ पे सिटीजन हो जाएंगे। तो जब सिटीजन हो जाएंगे तो जॉब्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे रहने वाले लोगों को परेशानी होगी और ऐसे ही ये लागू नहीं हो जाएगा, इसके लिए बहुत सारे पैसे खर्च होंगे। जैसा कि आप आसाम में सुने होंगे सोलह सौ करोड़ रुपए का खर्च हुआ था ये ACT के बाद।
तो 1600 करोड़ रुपए से आप जॉब वैकेंसीज क्रिएट कर सकते थे, आप पॉल्यूशन कंट्रोल कर सकते थे, आप INDIA के डेवलपमेंट पे काम कर सकते। अब हम तीसरे टॉपिक पर आते हैं कि इस ACT को लाने का क्या मकसद है। लोगों का कहना है कि देखिए ये ACT 2019 में आया है, 2019 के बाद इस पर नोटिफिकेशन 2024 में आया है, जस्ट ELECTION से एक दो महीने पहले। तो आपको समझना होगा कि ये ELECTION से जस्ट पहले लाने का मकसद क्या है। देखिए, लोगों का कहना है कि ये वोट बैंकिंग के लिए किया जा रहा है। अगर आपके पास ELECTION से जस्ट पहले आप कोई ACT या कोई भी चीज़ आप सामने लाते हैं तो ये ELECTION के मुद्दे पर ही है। अकबर और बीरबल की कहानी तो आपने सुनी ही होगी कि अकबर अपने बीरबल को कहता है एक लकीर खींच करके कि इसे बगैर मिटाए, बगैर हाथ लगाए, बगैर टच किए इसे छोटा कर दीजिए। तो बीरबल तो चालाक रहता है, वो क्या करता है कि उसके सामने एक लंबी लकीर खींच देता है। उस लंबी लकीर खींचने से वो लकीर जो पहले खींची गई थी वो ऑलरेडी छोटी हो गई। तो आपको समझना होगा कि जो महंगाई का मुद्दा है, जो आपके सामने जॉब वैकेंसीज का मुद्दा है, जो पॉल्यूशन का मुद्दा है, जो INDIA के डेवलपमेंट का मुद्दा है, जो करेंसी के घटने और गिरने का मुद्दा है, उस मुद्दे को छुपाने के लिए एक बड़ी लकीर आपके सामने खींच दी गई है जिसका नाम है CAA. आपको ये बात समझना होगा। इसके अलावा जो इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में अभी बातचीत चल रही है कि कौन कितना पैसा दिया है, एसबीआई को शो करना होगा, तो इस पॉइंट को भी छुपाने के लिए CAA का कानून, CAA का ACT आपके सामने ला दिया गया है कि आप इन सब टॉपिक्स पर बात ना करके आप सिर्फ CAA, CAA, NRC, NRC के टॉपिक पर आप बात करें। तो सरकार का इस चीज़ को लाने का मकसद ये हो सकता है कि आप वोट बैंकिंग अपना बनाना चाहते हो कि CAA लाने से, आप नागरिकता कानून लाने से, आप सिटीजनशिप देने से आपको सिंपैथी मिल जाएगी और सिंपैथी मिलने के बाद आपको वोट बैंक मिल जाएगा। आप एक ही मैदान पर और दूसरे मज़हब के लोगों को भी लाना चाह रहे हैं और दूसरे मज़हब को लाना चाह रहे हैं और डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी खेलना चाह रहे हैं। इसको एक मैदान पर उतार करके आप सिर्फ धर्म की राजनीति कर सकते हैं। अब हम लोग चौथे टॉपिक पर चलते हैं जो कि है, क्या इस ACT से MUSALMANO KO GHABRANE या डरने की ज़रूरत है? तो बिल्कुल भी नहीं। ये ACT सिटीजनशिप देने के लिए आया है, ना कि सिटीजनशिप किसी से छीनने के लिए। आप इस बात को समझिए कि ये ACT से MUSALMANO को बिल्कुल भी घबराने, घबराने की ज़रूरत नहीं है।
अगर किसी तरह का र्यूमर्स आपके पास आ रहा है या कोई आपको गलत अफवाहों के बारे में बता रहा है कि ये ACT से MUSALMANO को देश से निकाल दिया जाएगा, आपसे सिटीजनशिप छीन लिया जाएगा, तो ये बिल्कुल गलत। आप लोग अपने माइंड से निकाल दें, एकदम रिलैक्स रहें। ये ACT, ये CAA जो है ये MUSALMANO के लिए है ही नहीं, इसे ghabrane की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये ACT सिटीजनशिप देने के लिए आया है, ना कि किसी से छीनने के लिए आया है। ये CAA ACT, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, तीन मुल्कों के माइनॉरिटीज़ के लिए आया है। हाँ, इसमें एक परेशानी की ज़रूर बात है जो कि मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि देखिए, ये ACT कहता है कि दूसरे देशों के माइनॉरिटीज़ के लिए ये ACT है, लेकिन पाकिस्तान में शिया भी माइनॉरिटीज़ हैं, लेकिन उन माइनॉरिटी के लिए ये तो नहीं है। हिंद पाकिस्तान में एक अहमदिया बोल करके हैं लोग रहते हैं, उन लोगों के लिए तो ये कानून, उसमें उन लोगों का नाम और जिक्र नहीं है। तो आपको समझना होगा कि इसमें MUSALMANO को अलग करके ही ये ACT बनाया गया है। बस ये समझने होगा, ये तकलीफ शुदा बात है, ये तकलीफ देने वाली बात है कि MUSALMANO को इससे क्यों हटाया गया है। जै-, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही कह दिया है कि संविधान में हम लोगों का लिखा है कि किसी भी धर्म के आधार पर कोई भी चीज़ नहीं बनाई जा सकती है। धर्म को भेदभाव रख करके कोई भी चीज़ बनाना गलत है। अब हम लोग अपने पांचवें टॉपिक पर चलते हैं कि इसका EFFECT क्या पड़ सकता है, CAA आने के बाद क्या इफ़ेक्ट्स पड़ सकते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट EFFECT पड़ेगा वो ये है कि जो आज की सरकार हमारी है, वो सरकार जहाँ जहाँ कमज़ोर है वहाँ पर उन सिटीजन्स को लाया जाएगा और वहाँ पर उनको इनरोल करवाया जाएगा, एज अ वोटर बनाया जाएगा और फिर वो लोग भी वोट देंगे। तो आपको समझना होगा कि अगर सिटीजनशिप आपको ये सरकार दिला रही है तो वही सरकार को सिंपैथी मिलेगा कि मुझे इन्होंने सिटीजनशिप दिया है, तो सिंपैथी भी वही जाएगा, तो वोट भी वही जाएगा, तो वोट बैंक एक बनेगा, एक पॉकेट वोट बन जाएगा कि भाई मैंने आपको सिटीजनशिप दिया, आप मुझे वोट दीजिए। तो ये बात आपको समझना होगा कि जहाँ जहाँ अपोजिशन कमज़ोर है वहाँ वहाँ इन लोगों को लाया जाएगा और अपना पॉकेट वोट बनाया जाएगा और पॉकेट वोट बना करके अपना वोटर बना करके ये सरकार ऐसे ही चलती रहेगी। आप लोगों को ये चीज़ समझना होगा कि इसका EFFECT बहुत भयानक है, डरने वाला EFFECT है कि भाई आपके पास जहाँ पर आपकी कंस्टिट्यूएंसी कमज़ोर है, जहाँ पर आपके वोट्स वीक हैं, जहाँ पे आपको लोग पसंद नहीं करते हैं, जहाँ पर आपको वोट नहीं मिलते हैं, वहाँ पर उन लोगों को लाया जाएगा और उनसे उनको लाने के बाद तो आपको मालूम ही है कि आपका वो पॉकेट वोट बन जाएंगे और आपको ही वोट देंगे। आपको ये समझना होगा CAA से ये नुकसान है।
अपोजिशन पार्टियों को ये चीज़ समझना चाहिए और इस चीज़ के बारे में खुलकर बात करनी चाहिए कि भाई सिटीजनशिप के अगेंस्ट में बात करनी चाहिए आप लोगों को कि इस बिल के लाने, इस ACT के आने के बाद बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं। आपको ये चीज़ समझना होगा। अब हम चलते हैं अपने छठे टॉपिक की तरफ कि हम लोगों को अभी CAA आने के बाद क्या स्टेप्स लेने चाहिए, क्या करना चाहिए, हमारी एक्टिविटी अभी फ़िलहाल क्या होनी चाहिए। आपको ये समझना होगा कि हम लोगों के पास अभी क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है। हम लोगों के पास जब हम पैदा होते हैं तो हम लोगों के पास सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट्स बनता है वो है बर्थ सर्टिफिकेट। आप सबसे पहले अपना, अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो आप अपने बर्थ सर्टिफिकेट को बनवाइए। अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट है लेकिन उसमें स्पेलिंग एरर है, स्पेलिंग गलत है, तो उसके स्पेलिंग को आप सही कीजिए। अगर आपके पास आधार कार्ड है उसमें स्पेलिंग गलत है तो उसको सही कीजिए। अगर आपके पास वोटर आईडी कार्ड है उसमें स्पेलिंग गलत है तो उसे सही कीजिए। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो उसे बनवाइए। हर 10 साल में आधार कार्ड अपडेट किया जाता है। अगर आपके आधार कार्ड का 10 साल हो गया है तो उसे अपडेट कीजिए। अगर आपके पास वोटर आईडी कार्ड है और लेकिन आप वोटर लिस्ट में आपका नाम नहीं है तो आपके पास वोटर आईडी कार्ड रहते हुए भी कोई फ़ायदा नहीं है। आप अपना वोटर आईडी लिस्ट में, वोटर कार्ड के लिस्ट में आप अपना नाम चेक कीजिए कि मेरा नाम है कि नहीं है। अगर नाम है तो वोटर कार्ड में आप चेक कीजिए कि आपका स्पेलिंग बर्थ सर्टिफिकेट और आधार कार्ड से मिलता जुलता है कि नहीं है, आप उसे ठीक कीजिए। आप अपने डॉक्यूमेंट्स को सही कीजिए। आपके पास अगर पैन कार्ड है तो उस पर अपना स्पेलिंग देखिए, डेट ऑफ बर्थ देखिए, सब सही है कि नहीं। आपके पास अगर ऑनरशिप फ्लैट है तो आपके फ्लैट के पेपर पर आपका क्या नाम स्पेलिंग है वो ठीक कीजिए। आपके पास अगर ज़मीन है या आप गांव पर कोई घर है तो उस पेपर पर आपका क्या नाम है, आपके आधार कार्ड से मैच कर रहा है कि नहीं, आपके बर्थ सर्टिफिकेट से मैच कर रहा है कि नहीं, आप उसे सही कीजिए। घुमा फिरा के बोलने का मतलब ये है कि अभी फ़िलहाल हम लोगों को ये करना चाहिए कि अपने डॉक्यूमेंट्स को हम फ़िलहाल सही कर लें। देखिए, हम लोग बहुत जज्बाती होते हैं, हम लोग जज्बात में आकर के अपना सीना फुला लेते हैं, पेट पचका लेते हैं, दिमाग को सिकुड़ लेते हैं। दिमाग को खोलिए और ध्यान से सुनिए और ध्यान से समझिए। अभी फ़िलहाल जोश में आने की ज़रूरत नहीं है, अभी फ़िलहाल बहुत तैश में आने की ज़रूरत नहीं है। अभी अपने होश से काम लीजिए। हम कागज़ नहीं दिखाएंगे, हम ये नहीं करेंगे, हम यही के बासिंदे हैं, यही रहेंगे, यही मर मिट जाएंगे, हम यही ज़मीन पे पैदा हुए हैं, यही दफन हो जाएंगे। सब सही है आपकी बात, लेकिन अपने डॉक्यूमेंट्स को सही करने में क्या बुराई है, अपने कागजात को सही तरीके से रखने में क्या बुराई है। आप अपने, अभी वक्त है, आप अपने कागजात को, अपने डॉक्यूमेंट्स को सही कर लीजिए, स्पेलिंग के साथ सही बनवा लीजिए। फ़िलहाल आप समझिए कि हम लोगों को अभी जो भी देश के लोग हैं, हम सबको अपने डॉक्यूमेंट्स को सही कर लेना चाहिए। इसमें किसी भी तरह की बुराई नहीं है, किसी भी तरह का डरने का बात नहीं है। आप अपने डॉक्यूमेंट को सही कर लीजिए, यही ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है।
अब ये समझिए कि आप अपने डॉक्यूमेंट को सही नहीं करते हैं, आने वाले दिनों में अगर आपके पास परेशानी आती है, कोई कुछ किसी भी तरह का परेशानी आता है, तो आप उसे फेस नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके पास डॉक्यूमेंट्स सही नहीं है। वोटर आईडी कार्ड पे कुछ नाम है, आधार कार्ड पे कुछ नाम है, पैन कार्ड पे कुछ नाम है, तो ये सही नहीं है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, उसके बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। अभी फ़िलहाल सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है बर्थ सर्टिफिकेट और पासपोर्ट। आप अपने बर्थ सर्टिफिकेट को सही कर लीजिए, नहीं है तो बनवा लीजिए। अगर नाम का स्पेलिंग गलत है तो उसे करेक्शन करवा लीजिए। बहुत आसानी के साथ बर्थ सर्टिफिकेट बन भी जाता है, नाम भी करेक्शन हो जाता है। थोड़ा दौड़ धूप करना पड़ता है लेकिन बन जाएगा। अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है, देखिए INDIA में पाँच परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास पासपोर्ट है। मान लीजिए हमारे बस्ती में एक लाख लोग रहते हैं तो सिर्फ उसमें से पाँच हज़ार लोगों के पास ही पासपोर्ट है। पासपोर्ट बनवाने में थोड़ा खर्च होता है, पासपोर्ट बनवाने में थोड़ा सा दौड़ धूप करना पड़ता है, लेकिन बन जाता है। आप लोग पासपोर्ट अपना बनवा लीजिए। पासपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, बर्थ सर्टिफिकेट बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। ये दो डॉक्यूमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे ज़रूर कैरी कीजिए, ज़रूर अपने पास रखिए। अगर नाम स्पेलिंग गलत है तो उसे ठीक करवा लीजिए, बनवा लीजिए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, ताकि आने वाले दिनों में ऐसे ही टॉपिक्स पर मैं आपको गाइड कर सकूं, मैं आपको बता सकूं क्या है, कैसे होता है, क्या इम्प्लीमेंटेशन है, क्या इसके इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं, क्या आने वाले दिनों में होगा, हम लोगों को क्या करना चाहिए। तो ऐसे ही जानकारियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you very much.